नमस्ते Kaushal जी, कैसे हैं?
नमस्ते हरिहन जी, बिल्कुल ठीक। आप कैसे हैं?
धन बस मैं भी बढ़िया सर। आ, Kaushal जी, हम मतलब जितना हम ट्वीट करते हैं अपने Vaad एपिसोड्स के बारे में, उससे थोड़ा सा ही कम आ, <laughs> ये भी करते हैं। तो हर एपिसोड ना नहीं तो एक दो एपिसोड छोड़ दिए, लेकिन मैक्सिमम एपिसोड्स आपने आप रिट्वीट करते हैं, हमारा प्रोत्साहन भी बढ़ाते हैं, तो उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद सर।
मैं आपका फ़ैन हूँ और एक नियमित दर्शक हूँ Vaad का, तो <laughs> तो इसलिए करता हूँ।
अरे सर जी, तो स्वाभाविक था कि हम आपसे मिलें जब भी, भी मुंबई आना हो। आ, तो बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए सर।
बहुत बढ़िया।
आ, मैं आपसे मैंने आपका एक टेड टॉक देखा था आ, जो मुझे लगा उसमें शायद तीन चार हज़ार व्यूज़ हैं। मुझे लगता है कि कम से कम मिलियंस में वहाँ पे व्यूज़ होने चाहिए, क्योंकि उसमें जो सार है, उसमें संगीत का जो की जो व्याख्या है ना, वो बहुत ही ज़बरदस्त है। और मुझे उसमें ये भी लगा कि आपने जिस तरीके से व्यंग्य को, आ, कथा को और संगीत को, तीनों को जिस तरह जिस तरह से आपने आप अपने स्पीच में आप यूज़ करते हैं, वो बहुत ही प्रशंसनीय है। आ, तो इसमें मैं जानना चाहूँगा, जो उसमें आपने बोला है कि कोई भी जो नई चीज़ है म्यूज़िक में, कोई भी नया गाना आता है, नया संगीत हम सुनते हैं, तो वो नया लगता है, बाकी होता नहीं है, वो पहले ही हो चुका है। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा हिंदी में आपसे आपके विचार जानना चाहूँगा।
चूँकि हिंदी मेरी प्रथम भाषा नहीं है तो थोड़ा आप थोड़ा टॉलरेट कर दीजिए।
जी।
मैं कोशिश करूँगा कि हिंदी में बात करूँ। आ, तो ऐसा है कि देखिए, संगीत में किसी भी, अभी हम जो वेस्टर्नर्स हैं, जो पाश्चिमात्य लोग हैं, वो आ, आठ सुरों का एक, सात सुरों के पैच को वो एक्चुअली ऑक्टेव बोलते हैं।
अच्छा।
यानी ऑक्टेव मतलब आठ एक्चुअली। तो जो सा रे ग म प ध नी, ये सात सुर हैं, ओके। लेकिन अंग्रेज़ या वेस्टर्नर्स, यूरोपियन लोग इसमें एक ऊपर का सा जो है वो भी गिनते हैं, तो इसीलिए वो ऑक्टेव बोलते हैं, लेकिन सुर सात ही है।
अच्छा। अच्छा।
तो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग हम जो भारत में उसे सप्तक कहते हैं, सात सुरों का एक गुच्छा। हाँ, तो सा रे ग म प ध नी, ये सात सुर हैं। और फिर हम जाते हैं सा, तो वही सात सुर रिपीट होंगे ऊपर के ऊपर के सप्तक में।
तो वैसे बहुत जगह पे ये लोग पाश्चिमात्य लोग मार खाए हुए हैं कि मतलब अक्टूबर ये फिर से ऑक्ट यानी एट है, लेकिन वो महीना दसवां है। <laughs> दिसंबर मतलब दस, लेकिन महीना बारहवा है। तो वैसे भी यहाँ पे भी वो गणित में कहीं गलती कर गए हैं कि आठ सुर उन्होंने पकड़े लेकिन है सात ही, तो सप्तक है वो,
हम्म।
लेकिन सिर्फ सात सुर नहीं है, उसके बीच में और पांच सुर है। तो सा रे ग म प ध नी और सा, इसके बीच में तो सा और रे, ये दो, दो सुरों के बीच में एक सुर है, वो है सा, जिसे हम कोमल रे कहते हैं।
हम्म।
तो जो रे है, शुद्ध रे, उससे थोड़ी उतरी एक उतरा सुर है वो। तो सा रे, फिर सा रे ग, तो रे और ग के बीच में रे ग और एक सुर है जिसे हम कोमल गंधार कहते हैं। फिर ग म, इसके बीच में कोई सुर नहीं है, लेकिन म प, इसके बीच में म म, तो उसको हम तीव्र म कहते हैं। इस तरह से कोमल, तीव्र और शुद्ध सुर मिलके टोटल बारह सुर होते हैं।
हम्म।
यानी सा रे रे ग ग म म प द ध नी नी और फिर से सा, तो वो तेरहवां सुर हो गया। लेकिन ये बारह सुर का एक यूनिट है।
हम्म।
ओके, अब देखिए कि किसी भी म्यूजिशियन की जो उसका जो कैपिटल है, उसकी जो पूंजी है, वो ये सिर्फ बारह सुर है और बारह सुर छोड़ के कुछ भी नहीं है।
हम्म।
तो आप कितने भी प्रतिभावान म्यूजिशियन आप हो, तो परमेश्वर ये कह के नहीं आपको नीचे भेजता है कि देखो बालक, सबके लिए मैंने बारह सुर रखे हैं, लेकिन तुम मेरे बहुत प्रिय हो, बहुत अजीज़ हो, तो इसके लिए मैंने, इसलिए मैंने आपके लिए एक तेरहवां सुर रखा है, तो <laughs> ताकि नया कुछ, तो ऐसा नहीं होता है।
ताकि नया कुछ बन सके।
तो जिसको भी आना है उसको इन्हीं बारह सुरों में खेलना है।
हाँ।
तो ये सब जो मुसाफिरी है, ये सब बारह सुरों की ही मुसाफिरी है।
हम्म।
तो इसीलिए अब आप तो इंजीनियर हैं, आपका गणित कहीं ना कहीं विषय रहा होगा, तो एक गणितज्ञ क्या कहेगा कि ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन कभी तो ख़त्म होंगे, है ना।
जी। बिल्कुल।
लेकिन ऐसा नहीं होता। संगीतकार नई नई धुनें बनाते ही जाते हैं और हम सुनते जाते हैं और हम हर बार कहते हैं अरे ये तो बहुत नई धुन है, ये अच्छी है। लेकिन आप देखिए कि ये सब बारह सुरों में ही बना है।
हम्म।
तो जैसे आप जब शंकर जयकिशन धुनें बनाते थे तो वो पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में, ये धुन है। तो आप कहेंगे कि ये तो नई धुन है, ये तो तब सबने पहली बार ही सुनी होंगी। लेकिन उसके पहले गजानन राव वाटवे नाम के एक Marathi संगीतकार थे, उन्होंने एक Marathi गाना बनाया था जो ऐसा जाता था कि फांद्यावरी बांधिले ग मुलींनी हिंदोळे, पंचमीचा सण आला डोळे माझे ओले, पंछी बनू उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चमन में। या बहुत पॉपुलर गाना था नौशाद साहब का कि आ, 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 हम्म, याद में तेरी जाग जाग के हम रात भर करवटें बदलते हैं। लेकिन ये क्या है, उसके पहले एक बेगम अख्तर की गज़ल थी, अ, शकील बदायूनी की गज़ल थी शायद, कि ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया ए मोहब्बत। तो ऐसे बहुत सारे गाने हैं।
हम्म।
या आपने वो सुना है, कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना, कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। अब जब आया था ये गाना तो कितना हिट हुआ था, सब लोग ऐसे झूम रहे थे कि जैसे पहले ऐसा कोई धुन, ऐसी कोई धुन सुनी ही ना हो।
हम्म।
अभी तो शंकर जी तो हमारे मित्र ही हैं, लेकिन लेकिन और वो भी प्रतिभावान ही है बहुत,
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो भी खुद ऐसे नहीं कहेंगे कि ये मैंने पहली बार सोचा इसको।
हम्म।
तो ये अब कहाँ से आया? हाँ, हाँ, कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। तो आप महाराष्ट्र के किसी भी गांव में जाए तो आपको ये कोई भी बता देगा कि ये धुन वो सालों से सुन रहे हैं, कि वो कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। किसी भी दत्तात्रेय के मंदिर में दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा, दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा, तो ऐसा ही है। तो जैसे मार्क ट्वेन ने कहा है एक जगह कि Only Adam when he said a good thing knew that nobody had said it before him.
हम्म।
नहीं तो हम सबको, हम हम सब जो बोल रहे हैं वो भी पहले बोला जा चुका है। लेकिन आप देखेंगे एक बहुत इंटरेस्टिंग बात ऐसी है कि musicians are not averse to sort of not just what people say plagiarizing, but they will happily tell कि कहाँ से उठाया है ये।
हम्म।
क्यों? क्योंकि पूंजी इतनी कम है तो सबको मालूम है कि ये जो कुछ है ये बारह सुरों की ही देन है, तो नया तो कुछ कर नहीं रहे हैं, लेकिन कुछ हम अपनी एडिशन करते हैं उसमें।
हम्म। हम्म।
कुछ अभी ये क्या है, कजरारे और दिगंबरा में फ़र्क तो नहीं है ट्यून में, सुर तो वही है, लेकिन एक भक्ति रसपूर्ण है और एक श्रृंगार रसपूर्ण है। तो आप जब कजरारे सुनते हैं तो दत्तात्रेय आपके सामने नहीं आते हैं, और जब दिगंबरा दिगंबरा सुनते हैं तो ऐश्वर्या राय तो नहीं सामने आती है।
हम्म।
तो क्योंकि संदर्भ बदल जाते हैं,
हम्म।
रेफरेंसेस बदल जाते हैं, टाइम बदल बदल जाता है और सिनारियो बदल जाता है।
हम्म।
तो जैसे मेरा ये सफ़ेद कुर्ता अभी ब्लू बैकग्राउंड पे अलग दिखाई देगा और रेड बैकग्राउंड पे अलग दिखाई देगा, तो बैकग्राउंड बदला है, सत्य बदला है, धुन वही है, लेकिन नज़र अलग आता है, ऐसा है।
हम्म। कुर्ता। अभी आपने जैसे बताया कि ये धुन शंकर एहसान रॉय की है, ये प्रीतम के बारे में ये बोला जाता है कि वो तो हर गाना उठाते हैं, लेकिन आपने तो कहा कि सभी लोग उठाते हैं, तो कोई ना कोई इंस्पिरेशन कह सकते हैं, उठाना हो और plagiarism कहना।
जी। जी। हाँ। जी। जी। वो ऐसा भी है कि कभी-कभी ये जो इन्फ्लुएंसेस है, तो मैंने ओरिजिनलिटी की एक डेफिनेशन बनाई है,
हम्म।
स्पेशली फॉर Musicians, कि जिस म्यूजिशियन पे सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंसेस होते हैं और तरह-तरह के इन्फ्लुएंसेस होते हैं, वो ओरिजिनल है।
हम्म।
क्योंकि फिर वो यहाँ से उठाया है, वहाँ से उठाया है, ये पता ही नहीं चलता, क्योंकि इन्फ्लुएंसेस इतने मिक्स हो जाते हैं।
हम्म।
तो इसीलिए ऐसा नहीं होता है कि कभी-कभी दो लोग एक ही बात सोच सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी म्यूज़िक में है,
हम्म।
और कहन सबकी अलग-अलग होती है।
हम्म।
मैं वही सुर गाऊं तो आपने सुना होगा कि देखिए बहुत बहुत अच्छा गाना है लता जी का, और वो है आ, आ,
हम्म।
मायरी मैं कासे कहूँ पीड़ अपने जिया की मायरी, है ना। अभी ये हमने पहले बार सुना था तो दस्तक फिल्म का गाना है और लता जी ने गाया है, तो जब सुना था तो ऐसा लगा कि ये तो परफेक्ट है, इससे ज़्यादा कुछ हो ही नहीं सकता।
हम्म।
फिर एच एम वी ने खुद मदन मोहन जी ने गाया हुआ यही कॉम्पोजिशन बाहर लाया और उन्होंने गाया था, हाँ, और उनका इम्परफेक्ट आवाज़ है
हम्म।
जो बहुत संगीतकारों का, जैसा मेरा भी बहुत इम्परफेक्ट ही है गाना, तो मैं, लेकिन फिर भी एक म्यूज़िक कंपोज़र का गाना सुनने में एक अलग मज़ा आता है, जो वो पॉलिश नहीं होता है, वो इम्परफेक्शन से भरा हुआ रहता है, फिर भी उसका वो ओरिजिनल है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसको वो गलियां मालूम है। तो त्रिवागो पे एक रूम बुक करने में और वहाँ जाके एक लोकल लोकल गाइड के साथ वो जगह देखने में जो मज़ा है वो संगीतकार के गाने में, और त्रिवागो में रूम बुक करने का मज़ा एक गायक के पॉलिश्ड रिकॉर्डिंग सुनने में है।
हम्म।
लेकिन अभी ये देखिए, वही गाना गाया है मदन मोहन जी ने, लेकिन हाँ मायरी मैं कैसे कहूँ पीड़ अपने जिया की मायरी। अभी इसमें बहुत सटल फर्क है
लय का।
हाँ, लय का भी है और थोड़ा सा सुर का भी है। क्या है अभी मायरी मैं कासे कहूँ पीड़ अपने जिया की, ये है तो प्रश्न है, मगर ऐसा प्रश्न नहीं है कि जिसका उत्तर मिलना चाहिए, रेटोरिक है, जिसका उत्तर प्रश्न में ही होए, तो ऐसे प्रश्न को हम रेटोरिक कहते हैं कि पूछा तो प्रश्न है लेकिन उत्तर उसका उसी प्रश्न में छुपा है कि माई मैं कासे कहूँ पीड़, मतलब मैं कह नहीं सकती।
हम्म। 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 हम्म।
कासे कहूँ पीड़ का ये मतलब नहीं है कि ईमेल करके लिखूं या फ़ोन करके बताऊं, ऐसा तो नहीं है, है ना।
हम्म।
तो मैं कैसे तुमको बताऊं जो ये पीड़ा है मेरे मन की, मैं कैसे आपको बताऊं, मैं नहीं बता पा रही हूँ, ये है।
हम्म।
तो इसमें एक वल्नरेबिलिटी है। देखिए अभी जब मदन मोहन जी गाते हैं तो वो क्या करते हैं, हाँ मायरी मायरी, तो ये जो री है उन वहाँ पे उसको हम मींड कहते हैं, जब खींचा हुआ है, ऐसा एक कर्व है उसको, हाँ मायरी
हम्म।
मैं कैसे कहूँ पीड़। और हर बार जब लता जी गाई है तो उन्होंने ये मींड, ये कर्व नहीं लिया है।
हम्म। हम्म।
तो वो कहती है हाँ मायरी।
हम्म।
अब दोनों की कहन अलग अलग है, देखिए एक मींड लेते हैं, एक मींड नहीं लेती है। और यहाँ पे it's one of the rare occasions that Lata Mangeshkar actually shows her character in a song, which she never does. Okay, Oscar Wilde का आ, इसका प्रीफेस है पिक्चर ऑफ डोरियन ग्रे में, उसमें उन्होंने लिखा है कि to to reveal reveal the art and conceal the artist, that is art same.
हम्म। हम्म।
तो कला दृश्य स्वरूप होनी चाहिए और कलाकार अदृश्य रहना चाहिए। तो हर ये ये किस ये सुनने में तो बहुत आसान लगता है, लेकिन निभाने में इम्पॉसिबल ही है समझो।
हम्म।
तो बहुत कम कलाकार है, जैसे शेक्सपियर है या lata mangeshkar है। तो कला है सामने नजर आती है, लेकिन कलाकार अदृश्य रहता है। आपको कुछ उस आदमी का, you know, they don't pollute that art with their own biography.
Hmm.
It's very difficult to achieve, almost impossible, क्योंकि आप तो ट्रांसपेरेंट है, आप दिख जाते हैं कभी-कभी। तो ये करना भी मुश्किल है और न करना भी मुश्किल है, ऐसा पैराडॉक्स है उसमें। लेकिन this is this song is one of the rare songs where Lata Mangeshkar has actually revealed a part of herself which she never does.
hmm.
कि क्योंकि और जो because how do we know that, because we only know because Madan Mohan has sung and give, given us an alternative कि क्या हो सकता था। तो हाँ मायरी ऐसा हो सकता था, लेकिन हाँ मायरी तो उसमें से इसमें से पता चलता है कि वल्नरेबिलिटी गई है,
तो इससे क्या पता चलता है? लता जी वल्नरेबल नहीं दिखाना रही।
नहीं दिख रही है ना।
हाँ।
मायरी जो स्ट्रेट बोल जाए तो सिर्फ दर्द की बात नहीं है, ऐसा है दर्द भी है, लेकिन ऐसा है वो जो लता जी के पर्सनालिटी में था कि है प्रॉब्लम टेम्पररी है, I will handle it.
दर्द नहीं है वो।
ये <laughs> लता जी के कहन में है कि है प्रॉब्लम है मुझको, लेकिन don't worry I will handle it.
हम्म। हम्म।
मायरी। और जो टोटल वल्नरेबिलिटी मतलब टोटल सरेंडर है, वो मदन मोहन जी के कहन में नजर आता है।
जो उन्होंने कंपोज किया, जो सोच के।
जो, जो सोच के अभी वो क्यों ऐसा लता जी ने नहीं गाया is a mystery. Maybe they changed at the last time, maybe Madan ji told don't sing like that, I don't want it to be so vulnerable, You never know.
hmm.
Okay, लेकिन एक ही कॉम्पोजिशन है जो सिर्फ कहन में बदल जाती है, इसीलिए वही कॉम्पोजिशन लता जी का आप सुनिए तो अलग होता है, आप किशोर कुमार का सुनिए वो अलग होता है, मोहम्मद रफ़ी का सुनिए वो अलग होता है।
हम्म। हम्म।
तो कॉम्पोजिशन, सो म्यूजिशियन, और वो कौन है अपना ब्लिंक का राइटर, ग्लैडवेल, माल्कम ग्लैडवेल, तो उन्होंने एक बार एक बहुत अच्छी बात कही है एक जगह पे।
हाँ, मैल्कम ग्लैडवेल। हम्म।
उन्होंने कहा है कि you know musicians don't get upset so much when people plagiarize their और they plagiarize from somewhere, they happily tell, so they want to announce कि हाँ मैंने यहाँ से उठाया वो, क्योंकि इतना वो कम पूंजी में क्या होता है कि सी व्हाट आई ऑब्जर्व्ड, तो it's, it's not a feeling of inventing, it's a feeling of discovery.
हम्म। हाँ।
वो यूरेका यूरेका क्यों बोला आर्किमिडीज? क्योंकि उसने डिस्कवर किया, ही डिड नॉट इन्वेंट।
हाँ, क्योंकि इतनी मास्टरी हो गई कि देखो मैंने एक ये भी, मेरे को ये भी मिला।
ये इन्वेंट, ये, हाँ, ये, ये भी डिस्कवर किया जो है, जो so it, it also keeps the musicians humble, जो है अपना नहीं है।
हाँ। लेकिन ये जो आरोप है, हाँ। ये तो एक जैसे आपने बताया कि plagiarism नहीं कह सकते इसको, ये तो एक इंस्पिरेशन है, या पहले ही बारह सुर हैं, कहाँ से नया कहाँ से लेके आओगे।
हाँ।
लेकिन जो plagiarism का आरोप लगता है वो एक कहीं ना कहीं अज्ञानता जो है म्यूजिक के प्रति उससे आ रहा है।
हाँ।
अ, जो जनरल लोग हैं वो ऐसी बातें करते हैं, ठीक है, इंटरनेट पे हमने बहुत देखा है।
हाँ।
लेकिन अभी भी कई लोगों को विश्वास नहीं होगा कि हाँ ठीक है, छोटे-मोटे जो, अ, कलाकार हैं, म्यूज़िक composer हैं, मान लीजिए, अ, प्रीतम के बारे में बोला जाता है कि वो तो हर गाना उनका होता है, पता नहीं वो उनका इतना आस-, आसानी से मिल कैसे जाता है सब लोगों को।
अनु मलिक।
हाँ, अनु मलिक का भी बोला जाता है। लेकिन अब लोग कहेंगे कि वो तो करते ही हैं, वो ऐसे करते हैं, लेकिन जो महान कलाकार हैं वो नहीं करते होंगे ऐसा, उन्होंने कुछ नया बनाया होगा।
अभी ऐसा है कि आर डी बर्मन के भी आपको बहुत मिल जाएँगे ऐसे, तो एक उसको कॉन्टेक्स्ट बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
ओके, तो कॉन्टेक्स्ट में दो चीज़ें हैं। एक तो एक पुराना ले, गाना लेकर आप उस, आप उसमें आपका कौन सा रंग भरते हैं, So it's like it's like adaptation.
हम्म।
Okay, तो इवन लिटरेचर में एडेप्टेशन को एक स्थान है। प्रॉब्लम क्या है कि मैं ओरिजिनल, मैं सोर्स छुपाता हूँ, वो प्रॉब्लम है।
हम्म।
नहीं तो जो कुछ है वो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत तो होता ही है कहीं ना कहीं पे।
हम्म।
और तो इसमें तो see the blatant copy that that is done, तो जो लोग आरोप करते हैं वो गलत है ऐसा मैं नहीं कहता हूँ, ब्लेटेंट कॉपी भी होता है, लेकिन उसको एक न्यूएंस देखा जाए उसका तो उसको ये बैकग्राउंड है और इस बैकड्रॉप पे हमको एक्चुअली जज करना चाहिए कि ये क्या ब्लेटेंट कॉपी है क्या।
हम्म। हम्म।
नहीं तो अपना जो I two F S dot com नाम की एक साइट ही है जो अपना बीस्ट ऑफ राल करके ट्विटर पे है वो,
हाँ। अच्छा।
उन्होंने चलाई है। He has given copies of millions of songs.
अच्छा।
हाँ, तो इस ये गाने से ये उठाया है। Now some of them are literally copies के एक एक आप बाजू में रख दीजिए, एक लाइए तो सेम ही है वो।
अच्छा। कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है, उसको एडेप्टेशन बोला ही नहीं जा सकता।
हाँ, कुछ नहीं है, एडेप्टेशन भी नहीं। अभी पुराने ज़माने में सी रामचंद्र ने भी उठाए गाने, एस डी बर्मन ने भी उठाए, शं, शंकर जयकिशन ने उठाए, आर डी बर्मन ने। लेकिन अभी एक कॉन्टेक्स्ट आप देखिए ऐसा है कि म्यूज़िक, वेस्टर्न म्यूज़िक का एक्सपोजर इतना कॉमन नहीं था,
हम्म।
तो उन लोगों को they used to be fascinated with these pieces कि बीटल्स का एक गाना सुना तो इतना बढ़िया है, तो इसको इंडियन कॉन्टेक्स्ट में क्या कर सकते हैं इसका,
हम्म। हम्म।
और ये हमने सुना और हमको इतना आनंद मिला इसका, तो ये आनंद अगर सबको मिलना चाहिए तो ये लेंगे हम गाना, ये अच्छा है।
हम्म।
So you see when musicians are talking among themselves, they will not say कि ये तो गाना तुमने उठाया, and they they will revere R D Burman even for those songs because he putting them into an Indian context is is a miracle in itself.
हम्म।
के आभा का गाना है मामा मियाँ, और वो तेरे लिए जमाना तेरे लिए और तू मेरे लिए, इतना इंडियनाइज हो क्या है कि वो हमको फॉरेन लगता ही नहीं है।
हम्म।
उसका पूरा कॉन्टेक्स्ट इंडियन हो गया है, तो it's a miracle in itself, it's a skill in itself. तो इसीलिए you appreciate, and that is why hardcore R D Burman fans will say कि so it's easy to say कि ये उठाया है, लेकिन जो इंडियन कॉन्टेक्स्ट कैसा दिया है उसको, तो at that time they also wanted you know that you share it. See, I am not justifying plagiarism, ऐसा नहीं है कि मैं उसको जस्टिफाई कर रहा हूँ कि ये ऐसा ही करना चाहिए, ऐसा नहीं। मैं तो खुद कम, बहुत कम करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि ना करूँ।
हम्म।
एक तो आज उसकी ज़रूरत नहीं है, आज इंटरनेट है तो before Pritam comes out with his song उसका जो ओरिजिनल है वो लोगों ने ढूंढ लिया होता है, ऐसा है।
हम्म।
तो आई एम नॉट जस्टिफाइंग कि ऐसा करना चाहिए, लेकिन अब वो मोटिवेशन गया है।
हम्म।
और दूसरा है कि ये मैंने सुना है तो इसमें मेरा क्या हो सकता है, that is I think a viable motivation कि मैं इसको क्या कर सकता हूँ, because it's, and we have been doing it with our scriptures also. आप महाभारत देखिए ना, कितने लोगों ने लिखा है वो, so everybody puts their additions to it.
हम्म। हम्म।
तो आपके ही पॉडकास्ट पे अमी गणात्रा जी थी या नित्यानंद मिश्रा जी थे, तो उन्होंने भी यही कहा है कि ये क्योंकि ये मौखिक परंपरा से आता है तो ये ऑटोमेटिकली ऐसा हो जाता है कि you know you want to share it with people and you also want to see के इस, इस सब कॉन्टेक्स्ट में मैं कहाँ हूँ।
hmm. हम्म।
For see there is one thing, art is not merely entertainment, it's also sort of एक आत्मशोध है वो, कि ये सब, ये सब डिज़ाइन में मैं कहाँ फिट होता हूँ और मेरी क्या जगह है, ये ढूँढने के लिए एक वो it gives you sort of templates.
हम्म।
So और ये बारह सुर है, तो बारह सुरों में ये ढूंढना है हमको कि मैं कहाँ हूँ इसमें।
हम्म। तो इसमें जैसे कोई अ, नया गाना हो जो आजकल ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हों जिससे लोग, ऐसा कोई एग्जाम्पल है जो क्लियरली लगता है कि थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट है, एडेप्शन है, या बिल्कुल कॉपी भी आप बता सकते हैं कोई एग्जाम्पल?
हाँ, अभी बिल्कुल नए गाने में तो मैंने इतना, मैंने नए गाने इतने मुझको रजिस्टर ही नहीं होते, क्योंकि एक तरह से क्या हो रहा है कि specially I don't like the word and I never use it, but Hindi film music, Bollywood जिसको कहते हैं, I don't use that word because उसमें ही कॉपी है, तो बॉलीवुड में हॉलीवुड से लिया हुआ है, सो उधर भी इंस्पिरेशन
हम्म। hmm. हॉलीवुड का।
you know original का इंस्पिरेशन नहीं है। सो लेकिन हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में, स्पेशली हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में, रीजनल में भी थोड़ा बहुत होता है वो, लेकिन हम एक मोनोकल्चर की तरफ दौड़ रहे हैं और इसीलिए मुझको बहुत बहुत बार ऐसा होता है कि एक गाने और दूसरे गाने में फ़र्क ही नहीं पता चलता है।
हम्म। हम्म।
Everything seems so alike that एकदम नए गाने मुझको एकदम से याद भी नहीं आते हैं, क्योंकि एक तो थोड़ा ऐसा मेरा भी प्रॉब्लम है कि मैं पुराने गानों में से ही मुझको अभी इतना मिल रहा है कि वो नए गाने क्या होते हैं रेडियो पे सुनते हैं और फिर देर इज़ नो वायबल के जाके फिर से एक बार वो गाना सुनूं। लेकिन मैं बताता हूँ कि क्या हो रहा है। It's you know one reason is कि टाइम का फैक्टर बदला है कि देखिए पॉपुलर म्यूज़िक या फिल्म म्यूज़िक के साथ क्या होता है कि it always runs with the time whether you like it और नॉट. तो जैसा वक्त बदलता है वो गाना बदलता है। So don't think I am blaming the artists के वो ऐसे एक जैसे गाने करते हैं।
टाइमलेस।
It's in a way it's inevitable, ऐसा ही होने वाला है। मैं भी कमर्शियल म्यूज़िक में उतरूं तो शायद मैं वही करूं, क्योंकि क्या है, पहले ऐसा था कि वो चुप रहे तो मेरे दिल के दाग जलते हैं, इतना एक लंबा फ्रेज था क्योंकि आपके पास टाइम था सुनने के लिए वो। अभी आप कैफ़े कॉफ़ी डे में जाते हैं तो चार स्क्रीन्स चलते हैं, एक जो म्यूज़िक चल रहा है वो उस चार स्क्रीन पे जो चल रहा है उसके साथ उसका कोई वास्ता भी नहीं है। तो you sort of live in a very schizophrenic environment. And so before composers make a song which is good or bad, they have to think whether it's attention grabbing or no. तो आपका अटेंशन वो लेते हैं या नहीं लेते हैं। तो फिर क्या होता है, वो फिर आ, वो जो फ्रेजेस होते हैं वो छोटे-छोटे होते जाते हैं, because I want to grab your attention. तो वो चुप रहे तो मेरे दिल के दाग जलते हैं, ये जो सिक्सटीज़ में चल रहा था वो बाय नाइन्टीज़ आते आते हम्म, हम्म, दिल है छोटा सा, इतने छोटे फ्रेज पे आ गए, दिल जैसा फ्रेज भी छोटा सा हो गया है ना, और रिपीट करने लगे, दिल है छोटा सा, रिपीट, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की, भोली सी आशा। सो आई, जब तक आपके मन पे वो रजिस्टर ना हो, and I have your attention for a very limited period of time, I have to make the phrase shorter, simpler and repetitive so that you it registers on your mind.
Music बेशक सेम रहे।
Same ही है, वही बारह सुर है, लेकिन वो सब उसका पैटर्न ही चेंज हो रहा है।
हाँ।
देखिए, तो तू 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 तारा डा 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 डा, short phrase repeat. So this started from 80s onwards, slowly perfected in 90s, and in 2000 you were reduced to one hook line.
90s। हाँ।
कि मितवा रा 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 रा। So all you remember from that song is Mitwa. तो hook line लेके जाए, the name itself suggests कि hook, you are hooked to that one line.
Hmm.
So even if you carry that one line, it's okay. And also see what happened, पहले गोल्डन जुबिली होती थी फिल्मों की, which is 50 weeks. So 50 weeks of film used to run in theaters. Now the that hit film has come from 50 weeks to 2 weeks. दो हफ्ते अगर फिल्म चली थिएटर में, then you term it as a hit, है ना?
बड़ी बड़ी बात है।
तो म्यूजिक कैसा चाहिए कि वो दो वीक, उन दो वीक्स के पहले का एक वीक और बाद वाला एक वीक, इतना चलना चाहिए बस।
बस।
So and it's not a calculation, it it happens. तो वो होते जाता है, and then you move towards this sort of a hook line culture. तो अभी हुक लाइन कल्चर में क्या है कि एक एंड देन फैमिलियरिटी है ही, तो ना ना ना, तो दो तीन ही तो सुर है, कहीं ना कहीं तो मिलेंगे ही इसके, ना ना, कहीं ना कहीं किसी ना किसी गाने में तो ये मिलेगा ही, and it's simple to remember, तो हुक करता है।
हम्म। हम्म।
So that is, and this is also, अभी इस गाने को आकर भी दस साल हो गए शायद।
हम्म। हाँ, ये तो 10 साल क्या 15 लगभग हो गए होंगे।
हाँ हाँ हाँ, तो ऐसा है। सो न्यू सॉन्ग्स तो जस्ट दे जस्ट वैनिश।
तो इस इसको कैसे देख सकते हैं? क्या ये degradation है म्यूज़िक का या सिर्फ लिरिक्स का?
देखिए,
क्योंकि अगर म्यूज़िक सेम रह रहा है तो ऐसा लग क्यों रहा है कि म्यूज़िक का भी degradation हो रहा है?
नहीं, क्योंकि क्या है, एक तो पॉपुलर म्यूजिक लिरिक्स के साथ चलता है, ओके। नाउ degradation आपको किसको बोलते हैं, इसके ऊपर वो डेफिनेशन एक उसका आप ये डिफाइन कर सकेंगे किसको आप degradation बोलते हैं। आपकी लाइफ ही डिग्रेड हो रही है। जो वक्त आप म्यूज़िक को सुनने के लिए निकालते थे वो अब आप देते ही नहीं है। आपके इट आपके आने जाने का व्यवहार हो गया है म्यूज़िक। तो कहीं पे जाते हैं, हेडफोन डालते हैं, और देखिए आपका कंजम्पशन म्यूज़िक का कैसा हो रहा है। पहले चार लोग बैठ के सुनते थे एक साथ, अब वो नहीं है, अब आप अकेले सुनते हैं। It's such a sad way of listening to music.
उससे भी फर्क पड़ता है।
<laughs> फर्क पड़ता है आप कैसे, किस एनवायरनमेंट में म्यूजिक सुनते हैं। See, music used to be something of togetherness. अभी सेम थिंग, अभी क्या हो गया, पहले आकाशवाणी एक ही टैप था जिसमें से म्यूजिक आ रहा था, हम और आप अप, अपनी अपनी गागर उसमें भर लेते थे और खुश रहते थे। ओके, फिर क्या हुआ, फिर television आया, तो आप सिर्फ सुनते नहीं थे म्यूज़िक, आप देखते भी थे।
लेकिन वो लिमिटेशन कम हो गए, अब घर घर में देखने लगे आप,
हाँ, वो भी है, लेकिन आपका जो एक सिंगल सोर्स हियरिंग पे फोकस था,
अब दो हो गए।
अब दो हो गए। You are dividing your senses, तो आप गाना सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। फिर इतना आया कि आज आप पब्स में जाओ तो पार्टिसिपेटरी म्यूजिक आया। It's, it's not enough for you to even just, uh, listen to it and see it.
It's it's just in the background, something is going on.
Yeah, you have to participate it in it.
Yeah.
See, it's like, you know, the future of entertainment is not cinema, it's games and it's metaverse. So everything you will be a participant in. So that you have moved away from the role of the audience and the spectator. Now you are in it always, you have to be. ये जैसे sort of a compulsion हुआ है. If you call that degradation, then yes, because this music, especially popular music, I'm not talking about classical music, लेकिन फिल्म म्यूजिक है जो अपने यहाँ पॉपुलर म्यूजिक का सबसे बड़ा ब्रांड है, It is doing nothing but it is mirroring your life. आपके जीवन का ही आईना है वो, and it will change with the way you do change your lifestyle. तो ऐसा है क्या कि आज कम दर्जे के गाने आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, लेकिन वो आप तक पहुंचते नहीं है, बिकॉज इंफॉर्मेशन का भी इतना एक्सप्लोजन हुआ है कि you pick up only fragments, so you don't have the time to pick up the more serene, the more, uh, calm, that type of music.
तो इसका असर क्या जो आने वाले जनरेशन है, जो कंपोजर्स आ रहे आएंगे, म्यूज़िक कंपोज, जो म्यूज़िक पढ़ेंगे आगे जाके या उसको बनाने की कोशिश करेंगे, तो ये तो उनके ऊपर भी बहुत बड़ा असर पड़ेगा।
पड़ेगा ये, but the point is that you have to realize that music is not different from your life. And अभी मैंने, अ, इसमें भी देखा, अ, ये जो पैंडेमिक था, तो एक सर्वे आया था टाइम्स ऑफ इंडिया में या हिंदुस्तान टाइम्स में, आई डोंट रिमेंबर, कि, अ, इसेंशियल और नॉन इसेंशियल जॉब्स में कौन-कौन से। So the most non essential job में आर्टिस्ट था।
क्योंकि आ- आपने तो देखा ही होगा एक एआई करके भी है ना कि उसने जो म्यूज़िक है उसने किसी का कॉपी किया है और उससे अच्छी ट्यून बना के एआई से, जस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने, कंप्यूटर ने आपके लिए ट्यून बना दी है जो कि बेटर सुनने में लगती है जो ओरिजिनल आर्टिस्ट है उससे भी।
हाँ, या करेक्ट, राइट।
Is if if it is just permutation and combination and if it can sense कि लोगों को कौन सा ट्यून ज़्यादा अच्छा लग रहा है एक एनवायरनमेंट में, it can uh, modify it.
You know, it's, it's not telling on the, it's not telling so much on the music, then it's telling on the consumers. आप ऑटोमेटेड हो गए एज अ कंज्यूमर। आप सी, बिकॉज म्यूजिक, जैसा मैंने लता जी और मदन मोहन का ये कहा ना, कहन है ना वो, तो ह-, फर्क क्यों हो जाता है और मज़ा क्यों आता है? What is the source of that, uh,
रस।
रस is the person behind it. तो वैसे तो पेंटिंग भी ये कर ही लेंगे कंप्यूटर्स,
हाँ, बिल्कुल स्केच उस तरीके से बन सकता है।
कर ही लेते हैं, लेकिन why, why do you find Picasso interesting और why do you find Van Gogh interesting?
हाँ।
So Picasso ने एक चार पाँच साल में वो डिप्रेशन में चला गया, तो उसके सारे पेंटिंग्स में ब्लू ब्लूज आ गए बहुत, और उसको पिकासो का ब्लू पीरियड बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
ओके, वैसे वैन गॉग की रियलिटी डिस्टॉर्टेड थी, and when you understand Van Gogh's life you understand the paintings even better. तो वो distortion, the way he used to see the world, you know better because you know Van Gogh's, you know, because there is a person behind it, not because you know Van Gogh, but because there is a person behind it.
Yeah. And his character is reflected in that.
His character is reflected. That is, that is what is, that is what pulls about art.
Missing.
Because like Oscar Wilde says, to reveal art and conceal the artist, that is art's aim. So actually what happens because of this is you get pulled more towards the artist because वो mystery create हो जाती है कि क्या है इसमें, क्यों ऐसा सोचा इसने।
Hmm.
You never feel that mystery about a computer और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. कि धुन बनाई वो तो ठीक है,
Hmm.
ऑटोमेटेड गाएंगे भी, मींड भी रिप्लेस कर देंगे, लेकिन इट्स लाइक वो अभी जापान में they have services for you know hugging people, right?
Hmm.
तो you can do it. So that is why I say that if life degrades, then all these things will degrade. You'll start liking, you'll say that this is better. But in art, perfection is not the definition of better.
Hmm.
The whole point about Lata Mangeshkar being a perfect singer is actually points like where she reveals herself.
Hmm.
तो उसमें मजा है. It's a game that the listener and the artist plays.
Hmm.
And better the listeners, better is the artist.
बिल्कुल।
हाँ, तो ये एक ऐसा क्या है, मार्क्स का जैसा डायलेक्टिक है ना, या हमारा द्वैत है, तो यू अद्वैत होने के लिए भी दो लोग चाहिए, फिर उसका अद्वैत होगा, because that term itself has Advait in it, it's a negation of Dvait.
हम्म।
तो ऐसा है वो, to come together also you require two people. Artificial intelligence और वो जैसे अभी ट्विटर पे पढ़ा हमने कि वो लड़की ने सोलोगैमी कर दी, लोग फिर क्या कंप्यूटर से शादी भी कर लेंगे।
हाँ।
सो भाव नहीं है, एंड दैट इज वाई, और if it's programmed, if there is no element of mystery in it, if there is no element of spontaneity in it, तो इट्स नॉट आर्ट.
भाव नहीं है।
जैसा सब प्लान्ड है और तो उसमें आर्ट का ये गया ना। So that's why I say that their standard of living में और स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ में फ़र्क है। And that is why I was quite not shocked but a little disappointed when ये इसमें ये सर्वे में ऐसा आया कि आर्टिस्ट इज नॉन एसेंशियल. तो योर एसेंशियल कौन है आपके लिए has been actually defined by the post industrial revolution. Even your education कि किन सब्जेक्ट्स को uh, ये महत्व देना चाहिए is all defined by your post industrial revolution days कि सबसे ऊपर sciences, mathematics, फिर
And that's the curse that we have to suffer today, that uh, जो सबसे रद्दी लोग हैं <laughs> वो सोशल साइंसेस को पॉपुलेट किए हुए हैं, because all the brilliant people want to go to sciences.
करेक्ट, exactly, या no, so if there are actions there will be consequences.
वो तो दिख ही रहा है। जैसे मैं मतलब अगर हम टैलेंट की भी बात करें तो अगर आप मोस्ट लिसन टू सॉन्ग्स देखते हैं किसी भी वेबसाइट पे उन पे, तो बॉलीवुड के कंसिस्टेंटली मतलब दो तीन साल तो एटलीस्ट हो गए हैं जब से जो टॉप फिफ्टी के हैं उनमें जो नंबर्स हैं ज़्यादा चेंज नहीं हो रहे हैं। मतलब वही गाना एक दो साल पहले वाला फिर से वापस आ रहा है, इतना मतलब स्टेगनेशन आ गया है। जबकि आप पंजाबी गानों को देखें तो हर साल मतलब उनकी लिस्ट में जो अंतर होता है टॉप फिफ्टी में, टॉप टेन में, टॉप ट्वेंटी में, बहुत शफलिंग है वहाँ पे। तो देर इज़ की कंपटीशन ज़्यादा है या बहुत अच्छा क्वालिटी का कुछ आ रहा है, तो ये क्यों है कि, और ख़ासकर इस कॉन्टेक्स्ट में भी पूछ रहा हूँ कि पंजाबी गाने इतने पॉपुलर क्यों हो रहे हैं जबकि तमिल का या कन्नड़ा का या Marathi का कोई गाना इतना पॉपुलर नहीं होता है जितना पंजाबी म्यूज़िक। क्या उसमें म्यूज़िक का कुछ है या और कुछ फैक्टर है?
मुझको दो तीन, एक तो it's not only music that is invading, you know, cuisine is invading. Punjabi cuisine has invaded most of India. You know, it's sort of क्या एक फूड इंपीरियलिज्म है वो, है ना। I am not saying that it's bad, लेकिन हर घर में जाओ आपको पालक पनीर ही मिलता है अभी। तो सिर्फ मैंगलोर में क्या करेंगे, पालक पनीर पे थोड़ा सा कोकोनट छिड़क देंगे। लेकिन this this is what I meant was by moving towards sort of monoculture. ये देखिए शादियाँ देखिए आप, तो हर शादी पंजाबी शादी हो रही है वो।
See, the I don't know whether I should call it a problem because I shouldn't probably. ऐसा है कि सब कुछ चमकना ही चाहिए, ऐसी जो हमारी एक धारणा हो गई है कि सब, सब कुछ ऐसा चमकना ही चाहिए, और ऐसा, ऐसा नहीं है ना। तो
So this is sign of our times.
Sign of our times,
Basically वो डिमांड ऐसी हो गई है, क्विक क्विक जब सब कुछ हो गया तो पंजाबी म्यूजिक क्योंकि क्विक है इसलिए वो चल रहा है।
exact. Now you think you see about the products, you know, तो there is one thing about products that you know who makes money. People who can't scale their work can't make money, right? So scaling अगर करना है तो it, uh, actually insinuates standardization, mass production,
कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है।
complexity नहीं है और मास प्रोडक्शन है सब जो। तो ये तो ठीक है कि, और इसीलिए मैं कहता हूँ कि मेरे और एक, आ, बॉल बेरिंग बनाने वाले में फ़र्क क्या है। तो जो बॉल बेरिंग बनाता है उसके जॉब का कंपल्शन ऐसा है कि today he will make one ball bearing and tomorrow he has to go to his factory and the compulsion is that there should be no difference between the ball bearing he made yesterday and he made today. और मैं दैट इज कि मैं कल जो, जो मैंने किया है वो मैं आज न करूं, ये मेरी रिक्वायरमेंट है, कभी ना करूं।
That is the requirement. और आपका रिक्वायरमेंट ये है कि और कभी ना करो।
तो see, that is why what happens is that, uh, you know, if, if I have to scale, then I have to standardize, then I have to make everything very palatable, everything very same, similar, ऐसा तो फैक्ट्री हो जाती है। But this is not a product, this is a process.
बिल्कुल।
और तो इसीलिए ऐसा, you know, ultimately it's going to take the direction which the society will take. Sometime the society might realize that, you know, we are in a mad rush and you have to slow down. And COVID taught us that. Okay. COVID actually brought down that mad rush.
and uh, stopped us from you know committing a what do you say uh, suicide of speed. We were going at such speed. तो हम कोविड का जो ये आया, जब लॉकडाउन आया, तो we started hearing birds in Mumbai and <laughs> everything that we were, sky became clear.
Sky became clear.
So you know, in a way nature somehow tells you to slow down and you know. तो ये जब सुनामी आया था, at that time I had written two lines कि ऐसा तेरा करम हुआ के साहिल सारे बहने लगे, सदियों से जो चुप थे नजारे अपनी बात कहने लगे। So sometime the nature is going to talk back to you and bring you to your senses. Whether you are alert or no, that depends on. So this is the के म्यूजिक वही रूट लेगा जो आप लेंगे।
तो ये जैसे जैसे मतलब समाज बदलेगा उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि संगीत का या और भी विभिन्न जो विषय हैं उनका भी डायरेक्शन उसके साथ चलेगा।
सी देखिए, ये specially popular music, it's a very amoral type of music.
Because it's popular.
It's popular,
Everybody has to, or the masses have to love it.
yes,
And the masses will not be uh, catering to, or the uh, the people who are into the business of making something for the masses will not be catering to something that is non, uh, yeah.
niche, right? So
But there will be market for that also, for people who are sophisticated.
yes, the whole thing is to find that market and to organize it. Okay, so it's extremely necessary for uh, outcasts to survive. जो लोग ये फैक्ट्री नहीं लगा रहे हैं उनका सर्वाइवल देखना बहुत ज़रूरी है कि वेदर दैट्स वाई कि मैं I am a practitioner of popular music, लेकिन मैं चाहता हूँ कि यहाँ का जो अभिजात संगीत है, जो क्लासिकल म्यूज़िक है, वो फूले फले, वो ग्रो करे, people like it, because it it will bring back, you know, even we can do better music then.
So if so it's all connected. ऐसा you can't set music different from your total life.
आपने उस टेड टॉक में ये कहा था कि बहुत लोग, लगता है बहुत लोगों को कि उनको म्यूज़िक की समझ नहीं है, लेकिन सबको समझ होती है।
हाँ। हाँ, इसीलिए तो दे लाइक इट.
हाँ, लेकिन ये दोनों <laughs> बातों में बहुत अंतर है। मुझे जो लगता है, मुझे लगता है मैं उस कैटेगरी में आता हूँ जिन लोग, जो लोग ये कहते हैं कि म्यूज़िक की समझ नहीं है, वो मैं अपने आप को मानता हूँ उस कैटेगरी में।
हाँ, ओके, ओके,
आ, लेकिन म्यूज़िक, हाँ, म्यूज़िक सुनना सबको अच्छा लगता है, वही बात है, पंजाबी म्यूज़िक <laughs> हमको भी अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है। हाँ,
हाँ, और वही क्या हो रहा है कि अभी जो और स्टेट्स हैं, जैसे हरियाणा में जो म्यूज़िक है दैट इज़ एग्जैक्टली, उसको आप इंस्पिरेशन भी नहीं कह सकते, जैसे copy of that same beat, सभी सब कुछ म्यूज़िक सब सेम है, बस लिरिक्स में थोड़ा अंतर है।
हम्म, पंजाबी में, हाँ, हाँ,
तो ये इसको मतलब हम कैसे, जैसे आप, मेरे जैसे लोगों को आप कैसे समझाएंगे कि नहीं आपको म्यूज़िक की समझ है, या आप म्यूज़िक को अप्रिशिएट कर सकते हैं, जो क्लासिकल म्यूज़िक है उसको अप्रिशिएट कर सकते हैं।
हम्म,
अ, ऐसी बहुत सारी जनता है जो मासेस है, जहाँ तक हमको वो, वो बदलना तो वही है ना, या उनको रियलाइज़ करवाना है कि ये म्यूज़िक बेटर है क्वालिटेटिवली।
जी, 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 तो देखिए उस टॉक में मैंने ये भी कहा था, अगर मैंने कहा सा रे ग म प ध नी सा, मैं अभी ऊपर गया या मैं नीचे आया? What did you feel? डा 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 डा, ऊपर, करेक्ट?
ऊपर
ना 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 ना, did I come close और did I go far?
Close.
Exactly. How did you know this? मैं तो यहीं पे बैठा हूँ, मैं तो कहीं गया नहीं, मेरे वोकल कॉर्ड्स भी यही हैं, फिर भी मैं नहीं गया। You know why? You gave a visual representation to this melody कि सा रे ग म प ध नी सा, आपने उसको विजुअल रिप्रेजेंटेशन दिया, मतलब there is some, some cognition happening there, right? कुछ समझ में आ रहा है आपको कि आप उसको, ये ऊपर जा रहा है, ये नीचे आ रहा है, ये तो आप समझ गए,
बट ये इससे इतने से होता नहीं समझ में।
ये तो बेसिक है ना। लेकिन so you start with okay कि मुझको समझ में नहीं आता है music, you go to say now कि थोड़ा तो मुझको समझ में आता है।
हाँ, किस डायरेक्शन में जाना ये पता चल गया।
Exactly, okay, now I will tell you. अभी Indian music में we work on relativity. Like आप ये कीबोर्ड मेरा देख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है कि ये सी शार्प नोट है तो आप दुनिया में कहीं पे भी जाओ ये सी शार्प ही रहेगा, ओके। लेकिन सा जो मेरा सारे गम प ध नि का सा है वो बदल सकता है। तो कभी मैं सा रे ग म प ध नि सा, लेकिन मैंने ये सा बदला तो रेफरेंस बदला मैंने कि सा का रेफरेंस सा, अभी बदला सा, ये आपको पता चला कि सुर बदला मैंने।
हाँ।
हाँ, सा सा रे ग म प ध नि सा, सा रे ग म प ध नि सा, तो सा का रेफरेंस बदला। मैं सा का रेफरेंस बदलता हूँ तो मेरी, मेरा सप्तक बदल जाता है।
हम्म।
Okay, so we believe in relativity, we don't believe in anything that is absolute. Okay, तो ये रिलेटिव है। सो मैंने कहा ये आपका सा है, तो फर्क
मैं इसको बड़ा भी कर सकता हूँ, छोटा भी कर सकता हूँ, या इसको बदल सकता हूँ।
नॉट, नॉट सिर्फ छोटा कर सकते हैं, आप उसकी पोजीशन बदल सकते हैं। I will give you an example. तो सी शार्प है, ये जो ये मैं नोट बदल रहा बजा रहा हूँ, ये कीबोर्ड पे है। कीबोर्ड अपना इंस्ट्रूमेंट नहीं है, it's not an Indian instrument. Any keyboard instrument, harmonium भी, it's not our instrument, it's a French instrument imported to, we adapted it. तो अभी ये, ये सी शार्प है, ये बदल सकता है, ये कहीं नहीं बदलेगा। यानी ये go to any country anywhere in the world, ये सी शार्प सी शार्प ही बजेगा। Okay, but I can change. So it's like if I say C sharp, it's like telling an address.
Okay.
Okay, क्या आप 123, uh, ग्लोब टावर्स में आ जाना, it's a specific address.
हम्म। ठीक है।
But sa is like saying I am going home. तो मैं भी कहूँगा आई एम गोइंग होम, आप भी कहेंगे I am going home. Sentence same है लेकिन जगह अलग अलग है, है ना, वैसा है वो।
बिल्कुल। ओके।
सो दैट इज सा।
ठीक है।
सो सा इज योर होम, जहाँ से मैं शुरू कर रहा हूँ, this is my base सा, and it can change. If my base is सा and your base can be सा. ऐसा ऑक्टेव में कहीं पर भी कौन सा भी सुर आप सा पकड़ के ऑक्टेव गा सकते हैं, इतना तो पता चला आपको।
हम्म।
ओके, अभी सी दैट सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा, ये भी आपने कहा कि सा रे ग म प ध नि सा, ये ऊपर जाना है, सा नि ध प म ग रे सा, ये पास आना है। अब आप, मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर ये घर है सा, तो सारे, ये मैं घर से बाहर निकला, ओके, सारे सारे ग नाके पे आया, सारे ग म।
हम्म।
आप दिल्ली से सोनीपत जा रहे हैं तो आप गुड़गांव के टोल नाके पे आ गए हैं।
हम्म। नहीं, वो तो दूसरे
अरे दूसरा, ओके चलो गुड़गांव जा रहे हैं तो टोल नाके पे आ गए।
हाँ।
सारे ग म सारे ग म प, तो I stop for taking some tea and snacks. सारे ग म प ध, मैं और गुड़गांव के पास पहुँचा, लेकिन पहुँचा नहीं हूँ। सारे ग म प ध नी, अभी गुड़गांव के बाउंड्री पे हूँ, लेकिन फिर भी पहुँचा क्या? ऐसा आपको फीलिंग आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, लेकिन सा, तो आपको पहुँचने का फीलिंग आ गया।
तो ये बाउंड्रीज सेट है, इसी में आप खेल सकते हैं।
सेट है ये, तो सा सा, तो if this is my base सा, and if this is my home सा, सा रे ग म प ध नी, then सा इज माय डेस्टिनेशन. अभी आपको क्यों पसंद आता है गाना, ये सब music composer and a musician and you come along to some common ground and you understand the same thing,
तभी होगा वो।
तभी you like the song, and that is why I say that you understand it. For example, अब देख लीजिए, हम इतनी बार मदन मोहन का एग्जाम्पल ले ही रहे थे, तो तेरी आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, ये उठे सुबह चले।
हम्म।
अभी उठे ऊपर है या नीचे है?
उठे तो ऊपर
ऊपर है, तो इसीलिए मदन मोहन क्या करते हैं, ये उठे सुबह चले, ऊपर है।
विजुअली, विजुअली और बनाते हैं।
हाँ हाँ, तो आपने कहा है कि ऊपर जाना कहाँ है, आपको मालूम है अभी।
हाँ,
तो ये अगर वो ऐसा करते, हाँ अभी अगर वो ये करते, ये उठे सुबह चले, तो डिसोनेंस है ना इसमें, ये उठे सुबह चले, अभी झुके नीचे है या ऊपर है?
गाने से ही पता चल गया तो वो आएगी नहीं। झुके नीचे है,
हाँ नीचे है। ये, ये उठे सुबह, ये झुके नीचे आ गया। अभी शाम सुबह के बाद है या पहले है?
सुबह पहले शाम बाद,
शाम बाद में। ये उठ, ये उठे सुबह चले, ये झुके शाम ढले, बाद में है ना। और मेरा जीना मेरा मरना, जीना पहले है और जीना बेस है, बर्थ, और मरना is the destination, ultimate destination.
जीना पहले।
तो मेरा जीना मेरा मरना, सी सा पे गए, डेस्टिनेशन पे गए ऊपर। मेरा जीना मेरा मरना, तो ऐसा लगता है कि ब्रेक लिया है टेम्पररी, लेकिन मेरा जीना मेरा मरना कहाँ, इन्हीं पलकों के तले सा, विच इज द बेस, यहीं पे है मेरा जीना और मेरा मरना। तो ये पूरा आपको समझ में क्यों आता है, क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि आपके समझ में आया वो। द
लेकिन इसमें डिसोनेंस ये आ गया है, जो आज का म्यूजिक देख रहे हैं, म्यूजिक बेशक सेम सेम है, लेकिन जो कॉम्बिनेशन था, जुड़ाव था, जो लिरिक्स में, जैसे आप बता रहे हो ना, जो लिरिक्स में के हिसाब से बढ़ना और ढलना म्यूजिक में, वो गायब हो गया है।
हाँ। हाँ। वो चल, because you don't have the time to appreciate the lyrics now. और सब क्या है अभी छोटे छोटे सब, we saw how it became, तो ब-, बड़े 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 फ्रेजेस से हम छोटे छोटे फ्रेजेस तक आ गए। अभी प्रॉब्लम क्या है, जब छोटे फ्रेजेस में आते हैं तो जैसे हमारे छंद शास्त्र में लघु मात्रा होती है और गुरु मात्रा होती है। गुरु मतलब लंबी मात्रा है, लघु मतलब छोटी मात्रा है, है ना। तो जब छोटी फ्रेजेस होंगी तो हम गुरु मात्राएं कम यूज करेंगे, सब छोटे लघु लघु मात्राओं के छंद ये करेंगे, कितना एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो लघु मात्रा के छंद मतलब वर्ड्स भी रिपीट करो। अभी आप नए नए गाने देख, देख लीजिए तो उसमें इतने वर्ड्स का रिपीटेशन आपको नजर आएगा। So you, it's sort of a mechani-, mechanical thing. If you are repeating it, if I continuously keep repeating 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 repeating, अगर मैं यही शब्द रिपीट करूं तो हमारा इंटरव्यू कितना बोरिंग हो जाएगा। अगर मैं कुछ नई बात कहूं तो ये इंटरेस्टिंग हो जाएगा, लेकिन नई बात सुनने के लिए आपको वक्त चाहिए। आपका पॉडकास्ट दस मिनट का कीजिए आप, जो एक घंटे का है अभी, तो वो दस मिनट का अगर आप करें तो आपको you will have to, you can't include things which are serious in it. तो सीरियसनेस के लिए वक्त चाहिए, वक्त नहीं है हमारे पास। छोटी मात्राओं के कॉम्पोजिशंस हो गए, छोटी फ्रेजेस के कॉम्पोजिशंस हो गए। Music won't say anything serious till it finds space. So I have this, ऐसा है। I make music for those who have the time, क्योंकि if I am making music for people who don't have the time, I am going to do the same thing. वही बनाऊंगा मैं। आप छोटी छोटी फ्रेजेस के गाने जो सो वो जो मैंने कहा कि जो आत्मशोध है वो बात ही ख़त्म हो जाएगी मेरे म्यूज़िक से। I am constantly catering to you what you want. कैसा है, आपको पसंद आया क्या? तो प्रोडक्ट बन गया एक बार म्यूज़िक, तो it's like, it's like a ball bearing then. उसकी यूटिलिटी है, इट शुड, उसकी यूटिलिटी जब ख़त्म हो जाएगी आप वो फेंक देंगे। ऐसा।
चलिए Kaushal जी, बहुत बहुत मज़ा आया आपसे बात करके, काफ़ी कुछ सीख, कुछ ये सबसे नया बल्कि सबसे अलग तरह का ये संवाद था, अ, क्योंकि म्यूज़िक पे अभी तक हमने कुछ भी नहीं डिस्कस किया था, तो हमारा सौभाग्य है कि आपसे
बहुत मुझको भी मज़ा आया। आए हाँ जी जी। अरे नहीं,
कांटेक्ट हुआ और ये संपन्न हो पाया।
बहुत मज़ा आया। I am proud to be featured on your <laughs> podcast.
अरे sir, <laughs> we are proud, so thank you so much sir.
<laughs> Thank you, thank you.